Good morning everyone, good morning everyone, good morning. एक बार चेक कर लेते हैं सब कुछ सही है कि नहीं है। तो चलिए प्रीवियस क्लास में जहाँ तक हम लोग पढ़े थे उसके आगे का टॉपिक को आज हम लोग कवर करने का कोशिश करेंगे जितना हो सके। हिस्ट्री ऑफ Coal India या history of coal in India, है ना, कोयला का क्या इतिहास है उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे थे प्रीवियस क्लास में, ठीक है। चलिए, तो प्रीवियस क्लास में हम क्या क्या पढ़े थे इसको एक बार रिकैप करते हैं फटाफट। प्रीवियस क्लास में हम लोग पढ़े थे कि 1774 में रानीगंज कोलफील्ड में, कहाँ पे? 1774 में रानीगंज कोलफील्ड में जॉन समनर और सस्टेनियस ग्रांट हेटली नाम के दो जियोलॉजिस्ट अंग्रेज थे जिन्होंने भारत में कोयले का माइनिंग स्टार्ट किया। रानीगंज कोलफील्ड जो कि है वो सलानपुर कोलियरी आज भी वो उपस्थित है, जो कि दामोदर नदी के पश्चिमी किनारा में अवस्थित है। ये जो कंपनी था, कंपनी का नाम मैंने नहीं बता पता नहीं पाया था, आगे बताएगा। Tagore and sons, Tagore and sons नाम की एक कंपनी थी जिसको बनाया गया था। टैगोर याद रखिएगा, ये रविंद्रनाथ टैगोर वाला टैगोर नहीं है, क्योंकि रविंद्रनाथ टैगोर 1850 के आसपास में उनका जन्म तिथि है, डेट ऑफ बर्थ है। तो जब वो पैदा ही हुए थे 100 साल बाद, तो फिर पहले उनका नाम नहीं यूज़ किया गया था। ये टैगोर एक टाइटल था जिसका इस्तेमाल किया गया था, क्योंकि जो मालिक था कंपनी का वो इंडियन ही था, ठीक है। तो टैगोर एंड सन्स नाम का कंपनी एक बनाया गया था। बाकी का कोल का कंपोजिशन बताए थे कि 5 एलिमेंट जनरली होते हैं, carbon, oxygen, nitrogen, sulphur, hydrogen. लेकिन इसके अलावा फास्फोरस भी कभी-कभी कुछ कोयल में कुछ मात्रा में पाए जाते हैं। विलियम उसके बाद बता रहे थे कि आपको कैसे कैसे चेंजेज आया था, कोल का प्रोडक्शन कैसे कैसे बढ़ा था, है ना। उसमें से लोकोमोटिव का एक इम्पॉर्टेंट है 1853 वाला। 1853 में लोकोमोटिव का आविष्कार हुआ था, स्टीम लोकोमोटिव का। कोल का डिमांड बढ़ा। फिर वर्ल्ड वार वन हुआ, उसमें डिमांड बढ़ा कोल का। फिर वर्ल्ड वार टू हुआ, उसमें डिमांड बढ़ा, ठीक है। नाइनटीन थर्टीज़ में बता रहे थे कि बहुत सारे व्यापारी थे जो बिहार, बंगाल और उड़ीसा इन जगह पे माइनिंग कर रहे थे कोल का, जिसमें क्षत्रिय थे, पंजाबीज थे, कच्चीज थे, मारवाड़ी थे, गुजराती थे और सिंधीज थे। ये लोग कोल का माइनिंग कर रहे थे जगह पे। देन आपको हम पहले पूछे थे कि सबसे पहली सरकारी कंपनी कौन सी है, तो वो आपका एस सी सी एल हो जाएगा, जो कि 1945 में एक प्राइवेट कंपनी था, बट 1956 में आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के अंदर में चला गया। 1956 में बताए थे कि एन एम डी सी का उद्घाटन हुआ था। एन एम डी सी का फुल फॉर्म होता है नेशनल कोल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन।
तो यहाँ तक आप समझ गए थे, यहाँ से हमको पढ़ाना था इसके बाद का। चलिए समझते हैं। देखिए, जब आज़ादी मिल गया उसके बाद धीरे धीरे इंडस्ट्रियलाइजेशन को डेवलप किया गया, तो Coal Sector अछूता रहा था। Coal Sector में डेवलपमेंट तो बहुत सारा हो रहा था, लेकिन Coal Sector में आपका परिवर्तन बहुत हुआ, बट एक कड़ा डिसीजन का जरूरत था। तो सत्रह उन्नीस सौ इकहत्तर में <clears throat> उन्नीस सौ इकहत्तर में प्राइम मिनिस्टर श्रीमती इंदिरा गांधी जी हुई और उन्होंने दो एक्ट लागू किया। उस एक्ट का नाम था emergency provision act 1972, emergency provision act 1972, 1972। और इस 1972 वाले जो एक्ट है इसमें दो फेज में इसको लागू किया गया था, ठीक है। पहला फेज था जिसमें कोकिंग कोल को नेशनलाइज किया गया। नेशनलाइज का मतलब होता है सरकारीकरण, नेशनलाइजेशन, राष्ट्रीयकरण इसको हम लोग कहते हैं। मतलब ये है कि बहुत सारी कंपनी हुआ करती थी जिसमें दो कंपनी को छोड़ दिया जाए, एक टाटा और एक IFFCO, I E F C O, IFFCO. ये दो बड़ी कंपनी को छोड़ के बाकी जितने भी कोल माइनिंग की कंपनी थी, छोटी-छोटी कॉन्ट्रैक्ट वाली, प्राइवेट वाली, थोड़ा-थोड़ा काम करने वाला, है ना, हल्का फुल्का कंपनी, बड़ा कंपनी, ये सब का सबको कोल इंडिया, सब का सबको नेशनलाइज कर दिया गया। क्या कर दिया गया? नेशनलाइज कर दिया गया, यानी सरकारी घोषित कर दिया गया। तो इससे क्या होता है, पूरा का पूरा सरकार के ऊपर निर्भरता हो जाता है। अब कुछ बेसिक सा चीज़ को आप समझेंगे और आप इससे रिलेटेड कुछ बात को समझेंगे। जैसे देखिए, ऐसा है कि हम मान लीजिए दीपक साहू बहुत रईस आदमी है, मान लीजिए, है ना, ये बोलते टाइम भी हंसी आ रहा है, इतना गरीब है, लेकिन मान लीजिए, तो दीपक साहू एक कंपनी खरीदना चाहता है, तो वो क्या किया, वो कुछ पैसा जमा किया और एक कंपनी खरीद लिया। एक कंपनी है Coal India Limited, ठीक है, Coal India Limited. Deepak Sahu क्या किया, इसका 10% शेयर खरीद लिया, यानी 10% हिस्सेदारी कंपनी में खरीद लिया। तो Coal India Limited में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी कुछ होगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चूंकि एक सरकारी कंपनी है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी शेयर होगा। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर अब अगर दीपक साहू 10% खरीद लिया तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर हो जाएगा 90%। तो इस समय भी ये Coal India Limited पूरी तरह से सरकारी कंपनी ही रहेगी। कुछ मात्रा में हम डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन बाकी 90% ये सरकारी ही रहेगी। इसके बाद मेरे पास पैसा आया, हम 20% हिस्सेदारी खरीद लिए, तो तब भी इसको हम सरकारी ही बोलेंगे। और इसमें जो डिसीजन होगा वो मेरे मतलब बोर्ड मीटिंग जब बैठेगा तो हमको बुलाया जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी कुछ कुछ आदमी जो होगा वो बैठेगा।
लेकिन समझौता मिलके ही होगा, ठीक। इसके बाद थर्टी परसेंट हिस्सेदारी अगर हम खरीद लिए तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फोर्टी परसेंट खरीद लिए तब भी कोई खास फ़र्क नहीं पड़ेगा, फ़र्क तो पड़ेगा ही कंपनी को, बट उतना नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर हम फोर्टी नाइन प्रतिशत खरीदेंगे और इसके पास फिफ्टी वन परसेंट स्टेक रहेगा तो मेजर प्लेयर आपका Coal India Limited में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही रहेगा, उसका डिसीजन ही लागू होगा। बोर्ड में मीटिंग जब होगा तो डिसीजन तो सबका मत से होता है, लेकिन ज़्यादातर चूंकि हिस्सेदारी इसके पास है इसलिए इसका मालिकाना हक या ऑनर कहें, ऑनर वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही रहेगा। लेकिन अगर मेरे पास पैसा आया और हम 51% शेयर खरीद ले, इसके पास 49% हो जाए, तो उस कंडीशन में मालिकाना हक दीपक साहू को मिल जाएगा, यानी कि मालिक जो होगा वो दीपक साहू हो जाएगा Coal India Limited का। अब अगर हम 51% से होते होते 100% खरीद लेंगे तो हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बोलेंगे कि आपका tata bye bye good bye, अब ये पूरी तरह से मेरे द्वारा ओन किया जाता कंपनी है। तो कुछ आप अगर कभी पढ़ेंगे कोई कोई कंपनी के बारे में तो उसमें लिखा रहता है fully owned by government of India, government of Gujarat, owned by government of Gujarat, ठीक है, और partially owned by Gujarat, government of Gujarat, share holder by government of Gujarat, है ना, subsidiary, subsidise by government of Gujarat, ऐसा बहुत सारे टर्म का इस्तेमाल किया जाता है। इसका क्या मतलब, फुल्ली ओन्ड मतलब पूरी तरह से भैया हंड्रेड परसेंट उसी के द्वारा है। ओन्ड अगर लिखा हुआ है, ओन्ड लिखा हुआ है मतलब कि है, मतलब सेवेंटी परसेंट, एट्टी परसेंट कुछ ऐसा है, ठीक। पार्शियली का मतलब होता है कि पचास प्रतिशत से कम है, और सब्सिडाइज का मतलब होता है लगभग पचास के आसपास है। तो ऐसा कुछ कुछ मतलब होता है हर कंपनी के पीछे जो नाम लिखा रहता है, उस नाम में अगर आप पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो हमने ये बताया था कि दो एक्ट लाया गया था, इमरजेंसी प्रोविजन एक्ट, ठीक है, क्या लाया गया था, इमरजेंसी प्रोविजन एक्ट। तो इमरजेंसी प्रोविजन एक्ट 1972 के अंदर ऐसा नियम बनाया गया था कि जो भी भारत में कोकिंग कोल होंगी, जो भी भारत में क्या होंगी, कोकिंग कोल होंगी, उसका नेशनलाइजेशन सबसे पहले होगा। यानी अगर हम आपसे पूछे कि कोकिंग कोल का नेशनलाइजेशन कब होगा, तो 1972 कहना है। क्या कहना है, 1972। और इसको हम लोग कहते हैं फेज वन, मतलब दो फेजों में कोल का राष्ट्रीयकरण किया गया था, जिसमें सबसे पहले कोकिंग कोल का किया गया था 1972 में। उसके बाद फेज टू आता है जिसमें नॉन कोकिंग कोल का नेशनलाइजेशन, या यूं कहें कि ऑल कोल, जितना भी कोयला बचा हुआ था सब का नेशनलाइजेशन किया गया था, वो था 1973 में। तो अगर आपसे पूछे कि कोयला का राष्ट्रीयकरण, नहीं बोले नॉन कोकिंग है कि कोल कोकिंग है, क्या है नहीं है, कुछ नहीं, खाली कोयला का राष्ट्रीयकरण, तो आपको बोलना होगा 1973।
क्योंकि ऑफिशियली 1973 ओल्ड कोल के लिए होता है। अगर हम आपसे पूछे कोकिंग को, सॉरी, कोकिंग कोल का नेशनलाइजेशन, अगर हम आपसे पूछे कोकिंग कोल का नेशनलाइजेशन तो आपको कहना है 1972। कोकिंग कोल का 1972, सिर्फ कोल या नॉन कोकिंग का बात करें तो 1973। आई होप ये डाटा आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए, तो इमरजेंसी प्रोविजन एक्ट निकाला गया था, उसी के हिसाब इसी में ये डिसीजन लिया गया था, है ना। हालांकि इमरजेंसी शब्द से श्रीमती इंदिरा गांधी जी को काफ़ी लगाव था, बट कोई नहीं, अभी हम लोग फिलहाल पॉइंट वाला बात करते हैं। इमरजेंसी प्रोविजन एक्ट 1972 और 1973, आई होप दिमाग में बैठ गया होगा। चलिए अब कुछ <clears throat> विशेष बात देखो यार, 1972 में जब कोकिंग कोल को नेशनलाइजेशन किया गया तो भारत का एक सब्सिडरी कंपनी है, Coal India Limited का एक सब्सिडरी कंपनी है जिसका नाम था BCCL। BCCL का मतलब होता है <clears throat> भागो कुकुर काट लेगा, मजाक कर रहे हैं, Bharat coking coal limited, Bharat coking coal limited. तो ये भारत कोकिंग कोल लिमिटेड 1972 में नेशनलाइजेशन किया गया था। यानी सबसे पहले अगर हम पूछेंगे कि बताओ भाई Coal India Limited की सबसे पुरानी कंपनी कौन सी है, या कौन कंपनी के जगह हम बोलेंगे सब्सिडरी कौन सी, तो आपको बोलना होगा फटाक से BCCL। BCCL जो है वो <clears throat> सॉरी थोड़ा गला का दिक्कत, BCCL जो है वो सबसे पुरानी कंपनी है Coal India Limited का। ध्यान रखिएगा, Coal India Limited की सबसे पुरानी कंपनी कौन है? BCCL। ये किसका प्रोडक्शन करती है? कोकिंग कोल का प्रोडक्शन करती है। अब हम बार बार coking coking non coking non coking ऐसा क्यों कह रहे हैं, इसके पीछे का मतलब क्या है? जस्ट अ सेकेंड, थोड़ा पानी। चलिए, what do you mean by coking coal and non coking coal, इसको समझते हैं यार, बड़ा ही अच्छे से समझते हैं। देखो कोल को ब्रॉडली अगर हम बांटे यूज़ के हिसाब से तो उसको हम यूज़ के हिसाब से दो कैटेगरी में बांटते हैं। एक आता है कोकिंग कोल और दूसरा आता है नॉन कोकिंग कोल। कोकिंग कोल को हम स्टील इंडस्ट्री में बहुत प्रीफरेबल और फेवरेबल कहा जाता है। फेवरेबल है, बेस्ट है, जिसको हम कहते हैं बेस्ट है। भारत में स्टील इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा डेवलप कर रही है। स्टील इंडस्ट्री में बहुत सारे कंपनी है, जिसमें एक आता है टाटा का स्टील आता है, एक आता है आपका इसको का I S C I S S C O, sorry spelling का थोड़ा सा मेरा प्रॉब्लम है, इसको का ऐसा नहीं होगा, है ना, ऐसे कुछ होगा, आई I S C O. इसको है, टिस्को है, जिसको टाटा स्टील भी कहते हैं, तो टाटा लिखने की ज़रूरत नहीं था, सेल है, ये सब कुछ भारत की प्रमुख कंपनी है जो स्टील का मैन्युफैक्चरिंग करती है और भारत में स्टील का बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी पड़ता है। तो स्टील के लिए कोकिंग कोल को बेस्ट फेवरेबल माना जाता है क्योंकि इसका यूजफुल हीट वैल्यू भी कुछ इसी टाइप का होता है और इसमें कुछ ऐस कंटेंट होता है जिसके कारण इसको यूज़ किया जाता है स्टील के लिए। और नॉन कोकिंग कोल क्या होता है? नॉन कोकिंग कोल जिसको हम कोई भी सेक्टर में इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। जनरली फर्टिलाइज़र में इस्तेमाल करते हैं, जनरली थर्मल में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन स्टील में अगर हम इस्तेमाल करना चाहेंगे तो इसको हमको एक टर्म में चेंज करना पड़ेगा, कोक में चेंज करना पड़ेगा। ये सब हम पढ़ाएंगे चैप्टर में ही, क्या होता है कोक, क्या होता है। फिलहाल को, कोकिंग कोल जान लीजिए कि कोकिंग कोल एक ऐसा कोयला होता है, है ना। इसको आप ऐसा समझिए ना कि कोकिंग कोल क्या होता है ना कि थोड़ा सा जला हुआ रहता है, हल्का सा उसमें जला हुआ रहता है, जिसके कारण उसमें से राख जो है, ऐश जो है वो थोड़ा ज़्यादा रहता है। और स्टील इंडस्ट्री में ऐसा ही कोल का हमको जरूरत पड़ता है। अगर हम नॉन कोकिंग कोल लाएंगे भी तो उसको हमको एक अलग से ओवन बना के उसमें जलाना पड़ेगा। अब अलग से एक ओवन बनाएंगे, उसमें कोयला डालेंगे, जलाएंगे, फिर ठंडा करेंगे, फिर उसको निकालेंगे, तो प्रोसेस होगा सर, तो उसमें खर्चा भी होगा और एक बार हमको प्लांट भी बनाना पड़ेगा। तो ऐसा सेटअप का जरूरत ही ना पड़े, इसके लिए हम लोग कोकिंग कोल का इस्तेमाल करते हैं। नॉन कोकिंग से भी बनाया जा सकता है, लेकिन पहले उसमें कोक बनाना पड़ेगा। तो इसीलिए कोकिंग कोल याद रखिएगा, BCCL Bharat coking coal limited नाम का एक सब्सिडरी है जिसमें भरमार, भरमार मतलब भयंकर पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद CCL का एक एरिया है ढोरी करके, CCL का एक पर्टिकुलर एरिया है ढोरी करके, क्वेश्चन पूछा हुआ है, उसमें कोकिंग कोल पाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद 1975 में, 1972 में हम क्या बताएं, 1972 में बताया कोकिंग कोल का नेशनलाइजेशन हुआ था, 1973 तक पूरा पूरी नेशनलाइजेशन हुआ था, 1972 में BCCL का फॉर्मेशन भी हुआ था, 1975 में Coal India Limited का स्थापना हुआ था, स्थापना हुआ था आपका 1 नवंबर को, ठीक है, 1 नवंबर 1975 को Coal India Limited का स्थापना हुआ था। याद रखिएगा Coal India Limited का स्थापना कब हुआ था, सब्सिडरी कंपनी पूछ सकता है। Coal India Limited का स्थापना 1975 में हुआ था। WCL में बहुत सारा हम पहले क्वेश्चन बताए थे तो लड़का लोगों को मजाक लगता था, WCL का एग्जाम हुआ, समझ में आ गया। चलिए, at the time when Coal Limited was formed there was only 5 subsidiary. जब Coal India Limited बनाया गया था तो मात्र 5 सब्सिडरी था, इसमें भी पूरा पूरी नहीं था, इसमें बहुत सारा माइंस को जोड़ना पड़ा था और जोड़ के उसको बाद में वेरी यही करना पड़ा था, है ना, फाइनली। लेकिन मान के चलिए कि 5 गो सब्सिडरी उस टाइम था, ठीक है, जब Coal India Limited बना 1975 के आसपास। बट उसके बाद धीरे धीरे सबका फॉर्मेशन हुआ, गठन किया गया, पुनर्गठन किया गया, है ना। मतलब पहले से कंपनी चल ही रही थी, उसमें बहुत सारा माइंस को डाला गया और उसके अंदर में किया गया, उसको एक ऑथराइजेशन दिया गया, तो उसको हम फॉर्मेशन भी कह सकते हैं।
ठीक है। और बाकी यहाँ पे बहुत सारा वासरी के बारे में दिया हुआ है। वासरी क्या होता है सर? वासरी में हम कोयला भेजते हैं। कोयला में चूँकि अगर ब्लास्टिंग कर रहे हैं तो एक्सप्लोसिव लगा रहता है, ठीक है, कुछ मात्रा में उसमें डस्ट लगा रहता है, कुछ मात्रा में उसमें मिट्टी लगा रहता है, ओवरबर्डन हटाएं तो वो भी लगा रहता है। तो ये सब चीज़ें, पानी है तो उसमें मॉइस्चर लगा रहता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ को धोने के लिए हम लोग को वासरी में भेजना पड़ता है। वासरी में ये सबको वाश करके एक फ्रेश कोयला कंपनी को भेजा जाता है। इससे क्या होगा, कंपनी डायरेक्ट उसको उसको वाश नहीं करना पड़ेगा, बल्कि कंपनी डायरेक्ट उसका इस्तेमाल कर सकती है, है ना। बाकी यहाँ पे सबका दिया हुआ है, NCL और ECCL का 1985 से 86 के बीच में हुआ था, MCL का 1992 से 93 के बीच में हुआ था, है ना। चलिए, Coal India Limited पहले एक मिनी रत्न कंपनी थी, जिसको 2006 से 2007 का फाइनेंशियल ईयर में मिनी रत्न घोषित किया गया था। नवरत्न नाइन दो हज़ार आठ दो हज़ार नौ में, और लास्ट में क्या बोलते हैं महारत्न 2021 में। What do you mean by mini Ratna, Maharatna, Maniratnam? चलिए देखते हैं, <clears throat> समझते हैं। Energy, energy sector, energy sector क्या हो सकता है? एनर्जी सेक्टर बहुत सारा मिनरल हो सकता है, ठीक है। एनर्जी सेक्टर या जो माइनिंग वाला सेक्टर होता है, इसमें जो भी माइंस वाली कंपनी होती है उसको हम जो बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन कर रही है, जो बहुत ज़्यादा क्या कर रही है, प्रोडक्शन कर रही है, बहुत ज़्यादा टर्नओवर कर रही है, ठीक है। टर्नओवर का मतलब साल भर में कितना कमाया, उसको टर्नओवर कहते हैं। तो ऐसा कंपनी को हम तीन कैटेगरी में बांट देते हैं, ठीक है। हालांकि मेजरली हम तीन ही कैटेगरी कहेंगे, लेकिन इसमें बहुत सारा कैटेगरी होता है, जैसे महारत्न, उसके बाद आता है नवरत्न, इसके बाद आता है मिनी रत्न। लेकिन ऐसा नहीं कि यही तीन कैटेगरी है, इसके अंदर में भी बांटते हैं। Maharatna gold category sector one, Navratna gold category one, Navratna sector two, Navratna category three, mini Ratna category four, ऐसा कर करके बांटते हैं। तो उतना डिटेल में हमको भी नहीं पता है और ना आपको नेट में भी मिलेगा। तो फिलहाल हम जानते हैं महारत्न, नवरत्न, मिनी रत्न क्या होता है। तो जब कभी भी कोई कंपनी का टर्नओवर <clears throat> सौ करोड़ प्लस हो जाए तो उस कैटेगरी में उसको मिनी रत्न का हम स्टेटस दे सकते हैं, ठीक है, जिसको हम यूँ कह सकते हैं कि यूनिकॉर्न कंपनी, ठीक है। यूनिकॉर्न कंपनी, जो भी कंपनी सौ करोड़ से ऊपर का टर्नओवर करती है उसको हम यूनिकॉर्न कंपनी का दर्जा दे देते हैं, ठीक है। चलिए, तो मिनी रत्न कंपनी सौ करोड़ से ऊपर का टर्नओवर लेती है तो हम मिनी रत्न कहते हैं। नवरत्न में आपका 500 करोड़ से ऊपर का टर्नओवर लेती है और महारत्न में हज़ार करोड़ से ऊपर का टर्नओवर करती है, तो उसको हम लोग इस कैटेगरी में बांटते हैं। नवरत्न, मिनी रत्न और ये सब बांटने से क्या होता है, अगर इसी का ठप्पा किसी कंपनी में लग जाता है तो उसमें बहुत सारे लेबर लॉज इंप्लीमेंट हो जाते हैं। लेबर लॉज वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट, ठीक है। तो ये सब बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो होते हैं, यानी पैसा कौड़ी बहुत ही अच्छा मिलता है, कोई अगर मर मुरा गया तो उसका मुआवजा टाइम पे मिलता है, सबका एक सिस्टम होता है, उसको देखने वाला वेलफेयर ऑफिसर होता है, उसको मैनेज करने वाला आदमी होता है, लेबर इंस्पेक्टर होता है, Mines Inspector होता है जो इस पर लगातार नज़र रखता है। तो इसमें बहुत सारा नियम कानून ऐड हो जाता है, ठीक है। तो इसमें नौकरी करने में बहुत अच्छा है। अगर आपको मिनी रत्न कंपनी मिला है और आपको फिर महारत्न कंपनी मिल रहा है तो आपको कूद जाना चाहिए महारत्न कंपनी की ओर। आप अक्सर सुने होंगे या देखे होंगे कि जो एस सी सी एल का आदमी है उसको कम पैसा मिल रहा है, BCCL वाला को ज़्यादा मिल रहा है। समझिए BCCL को बोलते हैं बहुत ज़्यादा मिल रहा है, CCL में भी अच्छा पेमेंट है, एस सी सी एल में थोड़ा सा कम है एज़ कंपेयर टू, और WCL में थोड़ा और कम है। ऐसा सुनते हैं हम कि WCL का जो माइनिंग सरदार है ना उसको चालीस हज़ार के आसपास मिल रहा है, पैंतीस से चालीस के आसपास। वही ECL का जो माइनिंग सरदार है ना उसको पैंतालीस से पचास के बीच में मिल रहा है। BCCL का जो माइनिंग सरदार है ना उसको पैंतालीस पचास के आसपास मिल रहा है। तो माइनिंग सरदार ही पोस्ट है ना सर, Coal India के लिमिटेड ही है, अंडर ही है, लेकिन फिर पैसा में इतना वेरिएशन क्यों देखने को मिलता है? तो उसका पीछे का कारण है प्रोडक्शन जितना कंपनी करेगी उतना कमाएगी, अब जितना कमाएगी उसी को तो बांटेगी अपना वर्कर में। तो जो कंपनी ज़्यादा कमाएगी अपना वर्कर को थोड़ा ज़्यादा पैसा देती है, जो कंपनी कम कमाती है वर्कर को थोड़ा कम पैसा देती है, ठीक है। तो बेसिक यही हिसाब मान लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं हम लोग 2011 के ऊपर। तो 2011 याद रखिएगा Coal India Limited को कौन सा महारत्न अवार्ड से नवाजा गया था? महारत्न अवार्ड से, महारत्न से Coal India Limited को कब नवाजा गया? 11 अप्रैल 2011। तो ये सब डाटा आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। और एक इंटरनेशनल अवार्ड भी मिला था इस time, century international quality era award, पहला इंटरनेशनल अवार्ड मिला था। मतलब 2011 चांदी चांदी था Coal India Limited के लिए, बहुत कुछ परिवर्तन आया। अब अब प्रेजेंट की बात करते हैं। प्रेजेंट क्या है sir? Coal India Limited is an Indian state owned coal mining and refinery company headquarter in Kolkata, West Bengal. It is the largest coal producing company in the world in Maharashtra, Maharatna in PSU. देखो यार, कुछ चीज़ को अब बेसिकली हम समझते हैं। दुनिया, इसको हिंदी में लिखते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा कोल माइनिंग कंपनी समझते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा कोल माइनिंग कंपनी। ऑप्शन पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है। चलो, पहला ऑप्शन है CIL यानी Coal India Limited, दूसरा है रियो टिंटो, तीसरा है आपका आ, कुछ और एक कंपनी का ध्यान नहीं आ रहा मेरे को नाम, सीसीसी और चौथा है नन ऑफ this. तो बताइएगा कौन सा ऐसा कंपनी है <clears throat> जो सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा कोल माइनिंग का कंपनी है। इसको हम क्वेश्चन नंबर वन डिक्लेयर करते हैं। बताइएगा वन का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। दुनिया का सबसे बड़ा कोल माइनिंग कंपनी कौन सा है या कोल माइनिंग प्रोड्यूसिंग कंपनी कह लीजिए कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा Rio Tinto. Coal India Limited आपका दिमाग में आया होगा, लेकिन ये गलत है। Coal India Limited second number पे है, ठीक है। देखो यार रियो टिंटो में ना बहुत कम एम्प्लॉय है, इसलिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मैकेनाइजेशन, ये एक ऑस्ट्रेलिया बेस्ड कंपनी है, इसके बारे में हम वीडियो बनाए थे, एक वैकेंसी आया था। तो ऑस्ट्रेलिया की एक कंपनी है रियो टिंटो, जिसमें बहुत कम <clears throat> मैन पावर है, लेकिन चूंकि उसमें मशीनरी बहुत ज़्यादा है, मैकेनाइजेशन बहुत ज़्यादा है, इसलिए प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा करती है, ठीक है। Coal India Limited में बहुत ज़्यादा एम्प्लॉय है, दो लाख पैंतालीस हज़ार के आसपास है, लेकिन इसमें mechanisation as compare to Rio Tinto कम है, फिर भी बाकी जगह से कंपेयर करें तो बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन है, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करती है। सीसीसी का मतलब है चाइना कोल कॉरपोरेशन, ये तो भाई बेकार ही कंपनी है, चाइना है तो बेकार है, बाकी नन ऑफ this. तो इसमें आंसर आपको पता चल गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो अब थोड़ा सा और आगे आते हैं। तो Coal India Limited का अगर हम प्रेजेंट हालात देखें कि आज का क्या वित्तीय हालात है, तो Coal India Limited का बोला गया है कि पीएसयू है, एक public sector unit. Public sector unit और पीएसयू पीएसई क्या होता है? पीएसयू पीएसई। देखो पब्लिक सेक्टर यूनिट कहो या पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस कहो, ऑलमोस्ट मीनिंग सेम है। इंटरप्राइजेस अलग-अलग इंडस्ट्री के लिए यूज़ किया जाता है और यूनिट जो है अलग-अलग टाइप का इंडस्ट्री के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसका अगर किसी भी नाम में जुड़ गया तो इसका मतलब आप कह सकते हैं कि सरकार का उसमें भागीदारी यानी हिस्सेदारी ज़्यादा है। सरकार का उसमें हिस्सेदारी क्या है, ज़्यादा है, माने पचास प्रतिशत से ज़्यादा स्टेक जो है वो सरकार का है। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि पूरी तरह से वो सरकारी है, ठीक है, है ना। चलिए पूरी तरह से सरकारी रहेगा तो फुल्ली ओन्ड लिखा रहेगा उसमें। हाँ, तो Coal India Limited एक ऐसा कंपनी है जो भारत का सबसे बड़ा माइनिंग का कंपनी है, लेकिन दुनिया में सेकंड नंबर पे आता है। कोलकाता है, वेस्ट बंगाल में इसका हेडक्वार्टर है, जहाँ पे इसका ऑफिस है। ये एक महारत्न कैटेगरी में आता है, यानी कि पाँच सौ हज़ार करोड़ से ऊपर का टर्नओवर ये बेसिकली करता है। इसका टोटल अभी देखा जाए तो coal producing company, coal producing सात सब्सिडरी है, टोटल सब्सिडरी की बात करें तो आठ है। हम क्या बोले, टोटल आठ सब्सिडरी है, कोल प्रोड्यूसिंग सात है। सात क्या है, कोयला निकालने वाला, निकालने वाला, और आठ क्या है, पूरा पूरी, पूरा पूरी सब्सिडरी।
कौन कौन सा है एक बार पढ़ते हैं। कोल प्रोड्यूसिंग पढ़ते हैं, यानी कि सात को पहले हम पढ़ लेते हैं। सबसे पहले ECL Eastern Coalfield Limited, then BCCL Bharat Coking Coalfield Limited, CCL यानी सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड, WCL यानी वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड, SECL यानी साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड, NECL माने NCL माने नॉर्थर्न कोलफील्ड लिमिटेड और MCL माने महानदी कोलफील्ड लिमिटेड। टोटल कितना कंपनी हो गया? सात को। तो एक कौन है भाई साहब? तो एक है CMPDIL। कोयला का माइनिंग करती है नाना, कोयला का माइंस है CMPDIL के पास नाना। तो क्या है इसके पास? इसके पास माँ है, <laughs> मतलब इसके पास बेसिकली प्लानिंग करने का अधिकार है कि कैसे माइनिंग किया जाएगा, मेजरमेंट पिलर कितना छोड़ा जाएगा। मेजरमेंट पिलर को देख के पता चलता है कि आपका जो माइनिंग का डिज़ाइन होगा वो कुछ ऐसा होगा, बेंच का चौड़ैया इतना होना चाहिए, बेंच का हाइट इतना होना चाहिए, स्लोप जो है वो इतना रखिए आप तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो मतलब प्लानिंग करके देगा CMPDIL। तो ये एक तरह से कंसल्टेंसी सर्विस भी चलाती है, साथ ही साथ माइन प्लानिंग डिजाइनिंग भी करती है। ठीक है, चलिए एक एक करके अब हम लोग समझते हैं। CMPDIL आठवां कंपनी है जो कि होली ओन्ड सब्सिडरी है, यानी पूरी तरह से सरकार के अंदर में आती है, जो कि प्लानिंग और टेक्निकल सपोर्ट देती है। टेक्निकल सपोर्ट मतलब अपना रिसर्चर का टीम रखी है, साइंटिस्ट का टीम रखी है, है ना। जो कोयला कभी कोई माइंस खोलता है तो माइंस खोलता है तो प्लान चाहिए ना उसको बनाने के लिए, अपने बैठ के प्लान नहीं ना बनाएगा, तो वो साइंटिफिक टीम को कंसल्ट करेगा, तो CMPDIL उसका मदद करेगा। फिर होता है कंसल्टेंसी। कंसल्टेंसी का मतलब होता है कि मान लीजिए BCCL है, BCCL को अब चाह रहा है BCCL कि हम एक काम करेंगे, अब हम मीथेन गैस का एक्सट्रैक्शन करेंगे, ठीक है। तो मीथेन गैस का एक्सट्रैक्शन करेंगे तो भैया हमारे पास पैसा नहीं, संसाधन नहीं, मशीन नहीं, तो वो CMPDIL को बोलेगा कि भैया देखो हमारा पास मशीन उशीन तो नहीं है, लेकिन माइंसवा जो है ना वो बंद हुआ था, उसमें बहुत गैस भरा पड़ा है, उसको कोई निकालने वाला कंपनी है तो खोजो। तो CMPDIL अपना कैसे भी करके नोटिस जारी करके या कुछ भी करके आदमी खोज के उसको देगा। तो ये हो गया दलाली यानी कंसल्टेंसी वाला काम, ठीक है। चलिए, तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा यहाँ तक। चलिए, अब एक कंपनी है NEC। NEC क्या है? बच्चा है। NEC क्या है? बच्चा है, छोटा बच्चा है। NEC का मतलब होता है नॉर्थ ईस्टर्न कोलफील्ड। ये पड़ता है आसाम में। ये Coal India Limited की सब्सिडरी है क्या? नहीं। Coal India Limited का पार्ट है क्या? जी हाँ। सब्सिडरी नहीं है तो फिर पार्ट कैसे है? देखिए समझते हैं। Coal India Limited एक बहुत बड़ी कंपनी है और नॉर्थ ईस्ट कोलफील्ड जो है वो आसाम में पड़ता है। आसाम में माइनिंग उतना डेवलप नहीं है और माइनिंग काफ़ी डिफिकल्ट है, पहाड़ी इलाका है, माइनिंग करने में बड़ा समस्या आता है यार। तो उसके लिए जो गवर्नमेंट ऑफ आसाम है, government of Assam mining sector में उतना सही से काम नहीं कर पाती क्योंकि उनके पास तजुर्बा नहीं है माइनिंग का। तो वो Coal India Limited से संपर्क किया है कि भैया एक काम करो, तुम थोड़ा सा इसको गाइड कर दो, देखो तुम्हारा छोटा भाई है, थोड़ा सा इसको सिखा बढ़ा दो। तो Coal India Limited एनईसी को गोद ली हुई है। गोद लिए हुए मतलब ऐसा नहीं कि एनईसी का ही जो सी सी ओ है, मतलब सीईओ है वो अलग है या इसका अलग है, ये दोनों अलग सीईओ है, है ना। लेकिन गोद लिए हुए मतलब उसको समझाती है, पढ़ाती है, बताती है कि ऐसे करना है वैसे करना है, तो पूरी तरह से इसको गाइड करती है, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड को गोद लिया हुआ है। इसी तरह से एक कॉम्प्लेक्स था जिसका नाम है डाकुनी कोल कॉम्प्लेक्स। इसका नाम क्या है? डाकुनी कोल कॉम्प्लेक्स। तो डीसीसी का क्या संबंध है कोल इंडिया के साथ? तो संबंध यही है सर कि डीसीसी जो था उसको Coal India Limited पहले गोदी लिया, उसको समझाया, एक छोटा सा डाकुनी कोल कॉम्प्लेक्स पड़ता है तो उसको Coal India Limited गाइड किया कि ऐसे माइनिंग करो, ऐसे काटो कोयला, ऐसे करो, ऐसे करो, और फिर बाद में एसईसीएल में उसको मर्ज कर दिया गया 1995 में, ठीक है। तो अगर पूछा जाए कभी, अगर आपसे पूछ लिया जाए, मैनेजमेंट वाला थोड़ा ध्यान दीजिएगा और सिम्फर इम्फर वाला भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा, अगर पूछा जाएगा डीसीसी इनमें से किससे संबंधित है या किसका पार्ट है, ऑप्शन देगा आपको, पहल का ऑप्शन देगा S E C L, B C C L, E C L और डी होता है आपका, आप कर लेते हैं डब एम सी एल, चलो ऐसा दे देगा। तो आप सोचिएगा डाकुनी, डाकुनी नाम तो बंगाली टाइप का लगता है, ई सी एल जो है वो बंगाल में है तो ई सी एल से संबंधित होगा, तो ऐसा तुक्का मत मारिएगा, है ना। डीसीसी जो है वो एसईसीएल से संबंधित है, ध्यान रखिएगा डीसीसीएल एसईसीएल में मर्ज हो गया था 1995 में, ठीक है। तो ये दिमाग में आ गया है आपका। चलिए अब उसके बाद पूछ देगा एनईसी का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो आसाम में है। एनईसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? आसाम में, ठीक है। चलिए तो क्लियर हो गया आप, I hope आपका। अब आते हैं कुछ मज़ेदार बातों की ओर। अरे यार एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, जस्ट अ सेकंड, थोड़ा सा, हाँ हाँ चलिए कोई नहीं। अभी हम लोग आते हैं कुछ मज़ेदार चीज़ पढ़ने के लिए। ओके, यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, अगर देखिए ये जो आप कंट्री देख रहे हैं, इस कंट्री में भारत सरकार थोड़ा सा अपना हिस्सेदारी दिखा रही है, मतलब योगदान दे रही है, ठीक है। एक कंट्री है जिसका नाम है मोजाम्बिक, ये बेसिकली अफ्रीका का कॉन्टिनेंट में पड़ता है, है ना। इसमें भारत सरकार अपना योगदान दे रही है, थोड़ा सा इसको बढ़ा चढ़ा रही है, ठीक है, क्योंकि ये जो कंपनी है, ये जो देश है, एक सेकेंड रुक जाइए यार, देखो ये जो देश है काफ़ी गरीब है, इसका माइनिंग वाइनिंग का थोड़ा सा दिक्कत था, तो मोजाम्बिक जो है वो भारत सरकार से संपर्क किया, बोला कि भाई आप बड़े भाई हैं, आपका इतना अच्छा अच्छा माइंस चल रहा है, थोड़ा हमको भी सिखाइए कि कैसे करना है नहीं करना है। तो भारत सरकार का एक जो Coal India Limited है, Coal India Limited को बोला कि काम करो बाबू, इसको गोदी ले लो, है ना, इसको थोड़ा सा गोद ले लो, एडॉप्ट कर लो, और इसको थोड़ा समझाओ बुझाओ कैसे माइनिंग करना है नहीं करना है, इसको पास अपना कभी कभी टीम भेजो, थोड़ा इसको गाइड करो, है ना। तो इसी तरह से Coal India Limited एक विदेशी कंपनी भी ओन्ड करती है, ठीक है, एक विदेशी कंपनी क्या करती है, ओन्ड करती है, जिसको हम लोग कहते हैं कि ये एक फॉरेन सब्सिडरी है, इसको कहा जाता है, लेकिन है नहीं, समझिएगा मेरी बात, कहा जाता है और है में अंतर है। फॉरेन सब्सिडरी, अगर हम आप पूछेंगे कि Coal India Limited का कितना सब्सिडरी, आपको आंख बंद के बोलना है आठ। अगर हम पूछेंगे Coal India Limited में कोल प्रोड्यूसिंग सब्सिडरी कितनी है, कोल प्रोड्यूसिंग सब्सिडरी आपको बोलना है सात। अगर हम बोलेंगे कि Coal India Limited का फॉरेन सब्सिडरी किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है, तब आपको बताना है C I A L, Coal Indiana Africana Limited, Coal Indiana Africa Africa Limited, ठीक है। तो ये एक फॉरेन सब्सिडरी कहा जाता है, लेकिन सब्सिडरी है नहीं मेरे भाई, इसलिए कहा जाता है क्योंकि Coal India Limited मोजाम्बिक में, मोजाम्बिक में जो उसका कंपनी था C I A L, Coal India Africana Limited, है ना, ये बेसिकली कुछ और नाम था इसका, तो इसका नाम चेंज कर दिया गया कोल इंडिया अफ्रीकाना लिमिटेड। ये मोजाम्बिक गवर्नमेंट डिसीजन लिया कि चलो इसको नाम चेंज करते हैं और इसको कंट्रीब्यूट देते हैं Coal India Limited को, जो भारत का एक कंपनी है, उसको हम कंट्रीब्यूट देते हैं कि हम आपके प्रति परस्पर एक होता है ना रिस्पेक्ट प्रकट करते हैं कि आप हमको इतना मदद कर रहे हैं, मोजाम्बिक कंट्री है, इतना मदद कर रहे हैं, इसके लिए हम आपको रिस्पेक्ट दिखाते हैं, तो उस रिस्पेक्ट के नाम में दिया है। ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से कंपनी Coal India Limited का ही है, ठीक है।
तो ये इसको हम लोग फॉरेन सब्सिडरी भी कहते हैं। ये कोल का माइनिंग करती है, अगर आप जाना चाहते हो तो जाइए, इसमें भारतीयों का रिजर्वेशन है, है ना। कोल इंडियाना अफ्रीकाना लिमिटेडा में भारतीय कैंडिडेट भी जा सकते हैं। जैसे भारत में बहुत सारा वैकेंसी निकलता है तो हम लोग नेपाल को, गोरखा कैंडिडेट को रिजर्वेशन देते हैं। इसी तरह से कोल इंडियाना अफ्रीकाना लिमिटेड में रिजर्वेशन है इंडियन कैंडिडेट के लिए, मतलब इंडियन बहुत आदमी वहाँ जॉब कर रहे हैं, तो आप अच्छे पोस्ट में जा सकते हैं। माइनिंग सरदार ओवरमैन का मुझे कोई आइडिया नहीं है, लेकिन हाँ अगर आप बीटेक किए हुए हैं तो यहाँ पे इंजीनियर के पोस्ट पे आप जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और डिटेल में इसको समझते हैं। हम्म। देखो कोल इंडिया का यहाँ पे सब्सिडरी लिखा हुआ है C C L, W C L, S C C L, N C L, M C L, है ना, C M P D I L, है ना, और ऊपर में भी एक था, ठीक है। तो टोटल आपको हम अच्छे समझा दिए हैं, सात गो प्रोड्यूसिंग कंपनी है, एक ठो जो है वो माइनिंग प्लांट डिजाइन करती है, टोटल मिला के सब्सिडरी आठ है। उसके अलावा कोई भी सब्सिडरी नहीं है, लेकिन बाकी सब किसी न किसी तरीके से मदद करती है, इसीलिए हम लोग थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। चलिए अब हम लोग आते हैं थोड़ा सा कोल रिजर्व के ऊपर में, ठीक है। तो देखो जब अंग्रेज आए थे तो तीन जगह पे ज़्यादा फोकस था उनका, कोयला को लेके तीन जगह पे ज़्यादा फोकस था। एक था बिहार पे, जो अभी झारखंड है ना, वो बिहार में था एक टाइम। एक था बंगाल पे। बंगाल इसलिए था क्योंकि बंगाल काफ़ी डेवलप था, बंगाल में पोर्ट वगैरह हुआ करते थे, वहाँ से ट्रांसपोर्ट भी आसान होता था, तो बंगाल पे भी फोकस था। और एक था उड़ीसा पे। उड़ीसा में क्या है, उतना डेवलपमेंट हो नहीं पाया था उस पर्टिकुलर टाइम में, और उसका फ़ायदा उठा रहा था अंग्रेज लोग, है ना। वहाँ पे जाके माइंस खोल रहा था और गरीब आदमी लोग को नौकरी वोकरी देने के नाम पे लूट रहा था, पूरा काम वाम करा रहा था। बारह घंटा तक का स्थिति था उस टाइम। नियम ऐसा था कि बारह घंटा आपको काम करना पड़ेगा, ट्वेल्व आवर, ट्वेल्व आवर आपको कम से कम माइंस में रहना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। उसी के हिसाब से सैलरी भी देता था, बड़ा ख़राब सैलरी। मतलब समझिए कि जो अभी आउटसोर्सिंग कंपनी का सैलरी है ना, आउटसोर्सिंग, बस वही काम अंग्रेज करते थे, तो वही वाला स्थिति हो गया। तो ये तीनों जगह पे अंग्रेज का खास फोकस था कि हम इस जगह से जितना कोयला है उसको नोच लेंगे, खा जाएंगे। उसमें बहुत सारा लोकेशन को ज़्यादा प्रीफर किया जाता था, है ना, झारखंड का खासकर खास झरिया, जामाडोभा, बलिहारी, तीसरा, कतरासगढ़, केलुडी, कुसुंडा, गोविंदपुर, सिजुआ, सिजुआ, लोयाबाद, धनसार, भूली, बैरमो, मुगमा, चासनाला, बोकारो, भोक्ताडी, पुटकी, चिरकुंडा, बरवा, सिंध, सिनीडी, केंदुआडी, दुमका, ये सब कुछ ऐसे जगह थे जिस पे फोकस था, खासा खासा फोकस था। और ये सब टाइम एक टाइम डेवलप हुआ करते थे। आज हम जब जानते हैं झरिया में आग लगा हुआ है, उसके पीछे का रीज़न जानते हैं कौन है? इसके पीछे का रीज़न है अंग्रेज, है ना। तो कभी अंग्रेजी मूवी देखिएगा, चार गाली दीजिएगा, यही अंग्रेज है जो आग लगा के चले गए झरिया में। आदमी में भी आग लगा दिए हिंदू मुस्लिम वाला, और झरिया में भी आग लगा दिए, है ना। चलिए अब आते हैं कोल रिजर्व के ऊपर में। तो देखो यार, एक होता है रिजर्व, है ना, एक होता है रिजर्व और एक होता है प्रोड्यूसर, ठीक, एक होता है प्रोड्यूसर। रिजर्व का मतलब होता है कि हम कितना अपने पास रखें, कितना मेरे पास है, हम इस्तेमाल करें नहीं करें, निकालें नहीं निकालें, मेरे पास कितना है। जैसे हम आपसे पूछते हैं कितना जोड़ा कपड़ा है तुम्हारे पास, तो तुम बोलता है सात गो, सातों पहन के थोड़ी एक बार में घूमता आदमी, रखे अलमारी में, बस वही है रिजर्व। प्रोड्यूसर का मतलब होता है कितना आप निकाल रहे हैं और उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, उसको बोलते हैं प्रोड्यूसर, ठीक है। तो रिजर्व के मैटर में भारत पांचवा स्थान पे आता है। याद रखिएगा, अगर बोला गया कोल रिजर्व के मैटर में अक्सर पूछता है मेरे भाई, अक्सर पूछता है, पूछता ही है, तो आपको याद ही करना पड़ेगा, इसका कोई उपाय नहीं। कोल रिजर्व का मैटर में कितना स्थान पे आता है, याद रखिएगा, कोल रिजर्व का मैटर में भारत पांचवा स्थान पे आता है। सबसे पहला नंबर पे कोल रिजर्व का मैटर में आता है यूनाइटेड स्टेट, जिसमें 22.3% वर्ल्ड का शेयर रखता है। यानी अगर पूरा दुनिया में 100% कोयला, हम ऐसा मान ले कि पूरा दुनिया में 100% कोयला है, तो उसमें से 22% कोयला यूनाइटेड स्टेट के पास है। सेकेंड नंबर पे आता है रसिया, जो अभी बहुत छोटा छोटा टुकड़ा में बट गया है, या रसिया यूक्रेन वार वार ऐसे करके। तो रसिया जो है उसमें पंद्रह प्रतिशत, साढ़े पंद्रह प्रतिशत योगदान है वर्ल्ड का। यानी वर्ल्ड में अगर 100% कोयला है तो रसिया का 15% योगदान है, 15% कोयला जो है वो रसिया के पास है। थर्ड नंबर पे आता है ऑस्ट्रेलिया, जिसमें 14% का योगदान है। तो देखो यार, जनरली क्या होता है कि जो लड़का आईएसएम से बीटेक कर रहा है, एनआईटी राउरकेला से कर रहा है, या आईएसएम, आईएस, आईआईटी खड़गपुर से कर रहा है, ठीक है, तो ये सब जो लड़का लोग होता है बड़ा टैलेंटेड होता है, ठीक है। तो ये सब लड़का लोग का कंपनी में यूनाइटेड स्टेट का कुछ कंपनी से, रसिया का, ऑस्ट्रेलिया का, रसिया वाला तो खैर अभी नहीं आ रहा है, ऑस्ट्रेलिया का कंपनी से बहुत सारा आता है प्लेसमेंट वाला, और अच्छा अच्छा पैकेज ऑफर करता है, 25 लाख, 27 लाख, 28 लाख सालाना, और चुन चुन के नगीना को ले जाता है। बहुत सारे लोग हैं जो उसमें नहीं जाते हैं, COAL India Limited का अलग अलग जो एमटी वाला वैकेंसी आता है उसमें जाते हैं, तो ऐसा होता है। ऑस्ट्रेलिया का योगदान है 14%, चाइना का है 13.1%, यानी फादर ऑफ कोरोना का कितना है 13.1%, और इंडिया का 9.5% योगदान है। यानी वर्ल्ड में अगर 100% कोयला है तो 9.5% कोयला किसके पास है, इंडिया का पास है। तो याद रखिएगा इंडिया पांचवा स्थान पे आता है एज रिजर्व। बाकी आप पढ़ सकते हैं, छठा नंबर पे जर्मनी है 3.5%, यूक्रेन है सातवां नंबर पे 3.5% के आसपास है, साउथ अफ्रीका है 3%, पोलैंड है 2.5% और कजाकिस्तान, कजाकिस्तान है 2.5%। तो देखो यार जो रिजर्व है ये सब माइनिंग भी अच्छा करता है, तो ये सब जर्मनी कंपनी है या जर्मनी एक देश है, यहाँ आप जा सकते हैं। यूक्रेन छोड़ दो अभी और रसिया छोड़ दो, ठीक है, साउथ अफ्रीका में जा सकते हैं, पोलैंड में जा सकते हैं, कजाकिस्तान भी अभी छोड़ दो, वहाँ का हालत ठीक नहीं है। तो आप यूएस में जॉब कर सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया है, चाइना को छोड़ दो, ठीक है। तो यूएस में, ऑस्ट्रेलिया में, जर्मनी में, साउथ अफ्रीका में, पोलैंड में, ये सब साफ़ सुथरा जगह, यहाँ भारतीयों के साथ भेदभाव नहीं होता, तो आप जा सकते हैं अगर आप बीटेक वीटेक किए हैं तो ट्राई करके। बाकी वैकेंसी वाला मैं निकालूंगा कभी यूट्यूब में डाल के। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी हम लोग पढ़े कि वर्ल्ड में इंडिया का क्या रिजर्व, हम लोग पढ़ते हैं स्टेट वाइज, स्टेट वाइज कितना रिजर्व है, ठीक है। तो झारखंड का अगर हम बात करें तो इसका पहला स्थान आता है रिजर्व में। झारखंड में एक सिटी है जिसको कोल कैपिटल ऑफ इंडिया कहते हैं, उस सिटी का नाम है धनबाद, जिसको एक डिस्ट्रिक्ट भी है बेसिकली है। धनबाद को हम कोल कैपिटल ऑफ इंडिया कहते हैं क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा कोल है ऐसा माना जाता है, और लंबा टाइम से माइनिंग कर रहा है। झारखंड पहला स्थान पे है कोल रिजर्व में। सेकेंड नंबर पे उड़ीसा, थर्ड नंबर पे है आपका छत्तीसगढ़, फोर्थ नंबर पे वेस्ट बंगाल और फिफ्थ नंबर पे आपका क्या है, फिफ्थ नंबर पे है आपका मध्य प्रदेश, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, joke, joke W M, joke W M, याद कीजिए फिर से, joke W M, J O C W M, ये याद नहीं रहेगा, यहाँ तक याद रहेगा, जॉक डब्ल्यू एम आपको याद रखना पड़ेगा। जे का मतलब झारखंड, ओ का मतलब उड़ीसा, सी का मतलब छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल तो डब्ल्यू से तो एक ही स्टेट आता ही है वेस्ट बंगाल, एम का मतलब एमपी। तो ये अगर आपको याद रह जाएगा तो आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा कि कितना किसका नंबर पे रिजर्व है। Joke M, joke W M, Jharkhand, Orissa, Chhattisgarh, West Bengal, Madhya Pradesh, ठीक है। तो ये है आपका रिजर्व वाला स्टेटस बाय स्टेट। अब आते हैं हम लोग अलग अलग और भी आगे हैं। छठा नंबर पे तमिलनाडु आता है, सातवां नंबर पे राजस्थान, आठवां नंबर पे गुजरात आता है, नाइन्थ पे पौंडीचेरी, टेंथ नंबर पे जम्मू एंड कश्मीर, इलेवेंथ पे केरला और ये आपका सॉरी ट्वेल्व वाला ये दूसरा आ गया, लिग्नाइट वाला आ गया। तो ये बेसिकली आता है, ठीक है। चलिए अब प्रोडक्शन बेसिस पे हम बात करते हैं। प्रोडक्शन का मतलब होता है कितना निकाल रहे हैं, किस रेट पे निकाल रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं, ठीक है। तो उसमें सेकेंड नंबर पे आता है इंडिया, पहला नंबर पे आता है चाइना, ठीक है। चाइना लगभग 3902 मिलियन टन का प्रोडक्शन कर रहा है, ठीक है। चाइना 3902 मिलियन टन का प्रोडक्शन कर रहा है, पहला नंबर पे आता है प्रोडक्शन में, father of corona. Second number पे आता है हमारा भारत, सात सौ छप्पन ये है, बट अभी ये वन, ये वन बिलियन का टारगेट रखा है आने वाला टाइम तक, तो मे भी बहुत जल्दी वो पूरा हो जाए। अभी 800 के आसपास, 800 मिलियन टन के आसपास का प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है। चलिए, तो पहला नंबर पे चाइना है, सेकंड नंबर पे इंडिया है, थर्ड नंबर पे क्या है, इंडोनेशिया है। इंडोनेशिया है एक, एक छोटा सा कंट्री है। फिर आता है यूनाइटेड स्टेट, ऑस्ट्रेलिया और रसिया। तो आप इसको नंबरिंग देंगे तो फर्स्ट नंबर पे चाइना, सेकंड नंबर पे इंडिया, थर्ड नंबर पे इंडोनेशिया, फोर्थ नंबर पे यूनाइटेड स्टेट, फिफ्थ नंबर पे ऑस्ट्रेलिया, छठा नंबर पे रसिया, है ना। और भी आगे में भी होना चाहिए उसमें, बट पांच ही आपको याद रखना है, आगे का आपको टेंशन नहीं है, ठीक है।
चलिए अब आते हैं कोयला का यूज़। देखो यार कोयला का यूज़ कहाँ होता है समझते हैं। तो ये भारत के संदर्भ में कि भारत में कोयला का हम कहाँ कहाँ कौन कौन सा सेक्टर में कितना इस्तेमाल करते हैं समझते हैं। मान के चलते हैं कि भारत में जो हम कोयला निकाले वो सौ प्रतिशत कोयला हम निकाले। अब उस सौ प्रतिशत कोयला में सबसे ज़्यादा कोयला जाता है इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, यानी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में इसको हम लोग कहते हैं थर्मल पावर प्लांट। कोयला सबसे ज़्यादा कहाँ जाता है? थर्मल पावर प्लांट में, लगभग 68 परसेंट, मतलब 70 परसेंट, सिक्सटी एट परसेंट कोयला इलेक्ट्रिसिटी बनाने में खर्चा होता है। तो अगर आपसे पूछेगा कि भारत का कोयला सबसे ज़्यादा कहाँ कौन सा सेक्टर में खर्च किया जाता है, चार ऑप्शन दे देगा, power generation, steel industry, cement industry या आपका ब्लास्ट फर्नेस इंडस्ट्री, तो आपको टिक मारना होगा इलेक्ट्रिसिटी इंडस्ट्री। मतलब 68% कोयला जो है वो आपका इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में खर्चा होता है। सेकंड नंबर पे आता है स्टील मैन्युफैक्चरिंग। स्टील मैन्युफैक्चरिंग में सात प्रतिशत कोयला खर्च करता है भारत, सेवन परसेंट। स्टील देखिए भारत में कितना ज़्यादा बन रहा है, क्योंकि आयरन और भारत में अच्छा खासा है, तो स्टील इंडस्ट्री काफ़ी डेवलप करता है सात प्रतिशत। थर्ड नंबर पे आता है सीमेंट इंडस्ट्री, जो कि है लगभग चार प्रतिशत, है ना, अभी तो शायद इजाफा हो गया इसमें, है ना। चार प्रतिशत सीमेंट इंडस्ट्री में कोयला को खर्च करता है भारत। उसके बाद यहाँ पे अदर इंडस्ट्री जो लिखा है, फिर यहाँ हीटिंग के लिए अलग से दिया है और अदर यूज़ के लिए अलग से दिया है, इसको मर्ज कर दो पूरा पूरी, ठीक है। तो लगभग अठारह प्रतिशत कोयला जो है वो किसके लिए यूज़ करता है? अदर काम के लिए यूज़ करता है। और तीन प्रतिशत कोयला खाली गर्म करने के लिए, कुछ भी गर्म करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो मेन क्या है सर? मेन है इलेक्ट्रिसिटी वाला याद रखना, मेन है स्टील इंडस्ट्री याद रखना, सीमेंट इंडस्ट्री याद रखना। तो ये तीनों आपको याद रखना पड़ेगा। पहला नंबर पे इलेक्ट्रिसिटी में खर्चा, सेकंड नंबर पे स्टील पे खर्चा और थर्ड नंबर पे सीमेंट में खर्चा। ये पढ़ना पड़ेगा आपको, ये याद रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए कोलफील्ड इन इंडिया, कुछ कोलफील्ड है जिसके बारे में हमको पढ़ना है, याद खाली पढ़ना है। तो देखो कोलफील्ड में बेसिकली हम इसको दो कैटेगरी में बांटे, लिग्नाइट फील्ड को हम अलग अलग से देखते हैं और कोलफील्ड को अलग से देखते हैं, जिसमें रानीगंज जो कि बंगाल में पड़ता है, झरिया जो कि धनबाद में पड़ता है, झारखंड में पड़ता है, झरिया, गिरिडीह, बोकारो, कनसपुरा, है ना, ये सब के सब आपके झारखंड में पड़ते हैं। रानीगंज आपके बंगाल में पड़ते हैं, ठीक है। सिंगरौली जो है वो शायद एमपी में पड़ता है, विश्रामपुर, उरीमारी, सुहागपुर, है ना, ये यूपी में पड़ता है। चिरीमारी, कोरबा छत्तीसगढ़ में पड़ता है यहाँ से, है ना। हिंगिर मारपुर, तालचीर जो है उड़ीसा में पड़ता है। पेंच खनन WCL के आसपास महाराष्ट्र में पड़ता है। कमटी है वर्धा वैली महाराष्ट्र में पड़ता है। तंदूर है, प्राणहिता गोदावरी है वैली, खांसी हिल है, अपर असम और दार्जिलिंग जो है वो आपका उस बेल्ट में पड़ता है। तो ये सब कोलफील्ड आपको खाली समझना है कि कहाँ कहाँ है, सब इतना याद रहने वाला नहीं है, इसको समझना है कि रानीगंज कोलफील्ड में कोयला पाया जाता है, झरिया कोलफील्ड में पाया जाता है, गिरिडीह कोलफील्ड में पाया जाता है, बोकारो कोलफील्ड में, करणपुरा, सिंगरौली, विश्रामपुर, Urimari, Suhagpur, Chirimari, Korba, Hingirmar, Talcher, Pench खनन, Kamptee, Wardha valley, Tandur, Parahita, Godavari valley, Khasi hill, upper Assam, Darjeeling. अब एक बार सोचिएगा कि आपको नौकरी का ज़रूरत है, मान के चलते हैं, ठीक है, हम अपना टाइम में करते थे, अपना टाइम में कर सकते हैं। आपको मान लीजिए नौकरी का ज़रूरत है माइनिंग सरदार का, ठीक है, या ओवरमैन का। आप सोच रहे हैं कि यार नौकरी करने हम कहाँ जाए, तो देखिए यहाँ पे 21 गो खाली कोल फील्ड दिया हुआ है और ये सब लिग्नाइट फील्ड भी दिया हुआ है। अगर आप कोल से ट्रेनिंग किए हैं तो आप इन सब जगह पे जा सकते हैं। रानीगंज एक कोल फील्ड है। अब रानीगंज कोल फील्ड में नहीं भी तो कम से कम दो प्राइवेट कंपनी हम मान लेते हैं कि दो को कम से कम प्राइवेट कंपनी होगा। हालांकि है तो बहुत ज़्यादा है, जॉय माइनिंग सर्विसेज है, महेश्वरी माइनिंग है, है ना, सद्भाव है, बहुत सारा कंपनी है, लेकिन मान के चलते हैं कि दो ठो या तीन ठो कंपनी होगा, मान के चलते हैं। तो अगर तीन कंपनी एक कोलफील्ड में है, झरिया कोलफील्ड में तो ज़्यादा है, है ना, पांच कंपनी के आस पाँच पकड़ लो ना, बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी हम पाँच ही गिन रहे हैं। गिरिडीह में भी दो तीन गो होगा, तीन को पकड़ लेते हैं, बोकारो में भी तीन ठो होगा। तो ऐसे कर करके आप खाली जोड़ेंगे ना तो इक्कीस है ना, मतलब तिरसठ खाली कंपनी मिल जाएगा आपको कोल का, सिक्सटी थ्री कंपनी। आप जोड़ के देखेंगे ना तो इधर से इधर से दोनों मिला के सब जोड़ेंगे तो लगभग सौ कंपनी है जो कोल का माइनिंग कर रही होगी, सौ कंपनी होगी जो कोल का माइनिंग कर रही होगी। अब सौ कंपनी में आपको सिर्फ बीस कंपनी में फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है, बीस कंपनी में फॉर्म अप्लाई करना और एग्जाम देना है। और इस बीस कंपनी में एक कंपनी या दो कंपनी तो ऐसा होगा जिसमें आपका हो जाएगा। तो आपको थोड़ा सा यहाँ दिमाग लगाना पड़ेगा, अगर आप जॉब खोज रहे हो थोड़ा सा आपको यहाँ पे बुद्धि लगाना पड़ेगा, आपका हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं लिग्नाइट फील्ड में। कश्मीर में पाया जाता है कुछ मात्रा में, ठीक है, इसको हम लोग लिग्नाइट फील्ड का कैटेगरी में रखते हैं, जबकि इसमें एक एंथ्रासाइट कोयला भी पाया जाता है, तो एंथ्रासाइट को भी हम लोग इसी कैटेगरी में रखते हैं क्योंकि एक अलग से बनाना मतलब नहीं बनता। बारामूला ये कश्मीर के आसपास ही है। पालना है, कच्छ है, कच्छ आपका गुजरात में पड़ता है, नवेली है आपका तमिलनाडु में, बाहुर है। तो ये सब कुछ कोलफील्ड है, है ना, जो जनरली पढ़ते हैं। तो ये आपका कोलफील्ड वाला जो टॉपिक है वो अच्छे से समाप्त हो गया है ना। वॉल्यूम वन का एक अच्छा खासा पोर्शन खत्म हो गया, आपको अभी समझ में नहीं आएगा, आप किताब पलटिएगा एक बार, है ना, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कोल को देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि क्या-क्या टॉपिक आपका कवर हुआ है, ठीक है। चलिए, I hope अब जो पढ़ाए हैं वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा, है ना। और आज दुर्गा पूजा है तो हैप्पी दुर्गा पूजा सबके लिए। एक बार कमेंट में हैप्पी दुर्गा पूजा लिख दीजिएगा, है ना, हमको भी विश कर दीजिएगा, मेरा भी दुर्गा पूजा है, तो सबको हैप्पी दुर्गा पूजा। और इसको देखते हैं हम Black Diamond में ही डाल देते हैं, क्योंकि शायद प्रीवियस वीडियो में बोले थे कि हम डाल देंगे पूरा। चलो आज इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए Keep Watching, Keep Supporting, Till Then जय।